नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। ये एक फ़ोटो देख सकते हैं। इस फ़ोटो को देखने के बाद आपके दिल, दिमाग और शरीर में एक बार झुरझुरी ज़रूर फैलेगी, क्योंकि यह कुछ अभ्यर्थी हैं जो अपनी मांगों को लेकर शायद रोड पर बैठे हैं और पुलिस द्वारा उन पर बल प्रयोग किया जा रहा है। ये कौन अभ्यर्थी हैं, ये किस बात का प्रदर्शन कर रहे हैं या किस बात की इनकी मांग है, उसको अभी हम नीचे देख लेते हैं। तो ये है मुख्यमंत्री के काफिले के आगे आकर प्रदर्शन कर रहे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्तियों अभ्यर्थियों को हटाती पुलिस। तो मतलब जो ये अभ्यर्थी हैं ये उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के हैं और ये अपनी कुछ मांगों को लेकर यहाँ पर मौजूद थे, जिनको पुलिस खींच खींच कर हटा रही है। अब देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। शिक्षक अभ्यर्थियों ने रोका CM का काफिला, पुलिस ने लाठी भांजी। मुख्यमंत्री योगी शनिवार को जैसे ही इकाना स्टेडियम में स्मार्टफोन व टैबलेट वितरण करके निकले, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने अचानक वहाँ पहुंचकर उनके काफिलों को रोक लिया। उनके हाथों में सभी एक दशमलव तीन सात लाख रिक्त पदों को भरने की मांग व रामराज में न्याय दो जैसे नारे लगे पोस्टर थे। अभ्यर्थी पोस्टर लहराते नारेबाजी करने लगे और वे सड़क पर बैठ गए। पुलिसकर्मियों ने प्रदर्शनकारी अभ्यर्थियों के हाथ से पोस्टर छीनने के साथ उन्हें हटाने के लिए बल प्रयोग किया। इसके बाद काफिला किसी तरह निकल सका। इस दौरान पुलिस द्वारा लाठी भांजने में कुछ अभ्यर्थियों को चोटें भी आईं। अभ्यर्थियों को पुलिस व एलआईयू के अफसर <clears throat> समझाते रहे, लेकिन वह अपनी मांगों को लेकर डटे रहे। कुछ देर बाद बाद बसों का इंतजाम किया गया और प्रदर्शनकारियों को पुलिस ने खींचकर बसों में भरकर इको गार्डन रवाना किया। इस दौरान अभ्यर्थियों व पुलिस के बीच नोक-झोंक व झड़प होती रही। मुद्दा असलियत में ये है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के जो अभ्यर्थी हैं, उनका कहना ये है कि जो आप लोग नई भर्ती निकाल रहे हैं, उस भर्ती को ना निकालते हुए उन्हीं बच्चों को मौका मिले जिन्होंने ऑलरेडी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का पेपर दे चुकी हैं। उनका कहना यह है कि आपके पास जब रिक्त पद बचे हैं, एक दशमलव तीन सात रिक्त पद बचे हैं, जो कि टोटल अड़सठ पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार दो शिक्षक भर्तियों में ही कंप्लीट किए जाने थे, जो कि एक कोर्ट का फैसला था कि दो चरणों में ये पेपर करा लिए जाएँ। तो उस हिसाब से उनका कहना ये है कि हम लोगों को फिर से पेपर ना देना पड़े और हम लोग उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के पेपर द्वारा ही जो हम दे चुके हैं उसके द्वारा ही हम लोगों को एंट्री मिल जाए इस 1.37 लाख की एक टोटल वैकेंसी में। ये मांग को लेकर वो मौजूद हैं। और आपको पता है सरकार ने अभी सत्रह हज़ार शिक्षक भर्ती अलग से कराने के लिए फैसला ले लिया है। फिलहाल उसका फुल नोटिफिकेशन आना है, वो क्या शर्तें रखते हैं, क्या नियम बनाते हैं, वो देखने की बात है। लेकिन उसके पहले इन अभ्यर्थियों का मांग ये रख रहे हैं कि हमें दोबारा वो भर्ती में फेस ऑफ नहीं करना है, उसी पेपर के अकॉर्डिंग, उसी स्कोर कार्ड के अकॉर्डिंग हमको नियुक्ति पत्र बांट दी जाए, जो कि सरकार करने वाली नहीं है, क्योंकि उसने ऑलरेडी सत्रह हज़ार नई शिक्षक भर्ती का एक ऐलान कर दिया। और आपने मेरे चैनल पे सतीश चंद्र द्विवेदी जी का बयान भी सुना है, जिसमें उन्होंने सत्रह हज़ार नई शिक्षक भर्ती की बात रखी है। तो अब देखते हैं कि ये प्रदर्शन कहाँ तक चलता है, इस प्रदर्शन में उनको कितनी सफलता मिलती है, या फिर सरकार इस प्रदर्शन को मान लेती है या फिर इस प्रदर्शन को दरकिनार करते हुए 17000 शिक्षक भर्ती चुनाव से पहले किसी भी तरीके से करा लेती है। ये सब देखने की बातें हो चुकी हैं, क्योंकि चुनाव भी है और एक UP TET cancel paper leak का जो एक दाग है वो ऑलरेडी सरकार पे लगा हुआ है। तो छवि सुधारने में सरकार बहुत तेज़ी से लगी हुई है और वो चाहती है कि चुनाव से पहले वो एक भर्ती 17,000 की करा ले जाए ताकि नाम उनका फिर से ऊपर आ जाए। अब देखने वाली बात होगी कि क्या होने वाला है, क्योंकि चुनाव में घोड़े गधे, कुत्ते शेर, और एक नई चीज़ जोड़ूंगा कि हो सकेगा तो इस चुनाव में कोहिनूर भी वापस आ जाए तो बिल्कुल भी आश्चर्यचकित मत होइएगा। कुछ भी हो सकता है। देखते हैं क्या क्या इस भर्ती में हम लोगों को देखने के लिए मिलने वाला है। लास्ट तक आपने वीडियो देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से कूल कंटेंट अगर आपको देखना हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचना चाहिए। Thank you and have a nice day.